साइबर अपराधियों द्वारा आजकल ठगी के नए नए हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, जहां सरकारी कार्यों के झांसे में फंसाकर आसानी से लोगों को लुटा जा रहा है। ऐसा ही एक मामला शहर के सिविल लाइन क्षेत्र में सामने आ रहा है, जहां एक वृद्ध को बिजली के बकाया बिल भरे जाने को कहकर एक ऐप डाउनलोड करवाया जाता है, जिसके बाद जाल में फंसाकर व्यक्ति से चौदह लाख अट्ठानवे हजार की ठगी कर ली जाती है।
जानकारी के मुताबिक साइबर पुलिस स्टेशन nagpur में शिकायतकर्ता उनसत्तर वर्षीय फरोख होमी वजीफदार ने शिकायत दर्ज कराई कि 20 जुलाई को शाम 6 बजे उनके मोबाइल फोन पर एक अज्ञात नंबर से मैसेज आया कि आपका बिजली का बिल बकाया है और बिजली की लाइन काट दी जाएगी। जब शिकायतकर्ता ने संबंधित मोबाइल पर कॉल किया तो उन्हें बिल भुगतान करने के लिए एनीडेस्क ऐप डाउनलोड करने और लिंक ICICI.APK पर सौ रुपए का भुगतान करने के लिए कहा गया। शिकायतकर्ता ने एनीडेस्क ऐप डाउनलोड किया और लिंक हुए आईसीआईसीआई ऐप पर अपने खाते का विवरण और पासवर्ड दर्ज किया। बस इतना करना ही था कि तुरंत बाद शिकायतकर्ता के खाते से चौदह लाख अट्ठानवे हजार आठ सौ रुपए निकाल लिए गए। इस प्रकार विद्युत लाइन कट जाने के डर से शिकायतकर्ता को एनीडेस्क ऐप डाउनलोड करने के लिए बाध्य कर वादी के साथ ऑनलाइन धोखाधड़ी की गई।
सायबर पोलीस स्टेशन nagpur येथे फारेक वजीफदार हे सत्तर वर्ष सिनियर सिटीजन यांनी तक्रार दिली आहे की काही दिवसापूर्वी त्यांच्या फोनवरती कॉल आला की तुमचे इलेक्ट्रिक पेंडिंग असल्याने, इलेक्ट्रिक बिल पेंडिंग असल्याने कट होणार आहे. त्यामुळे त्यांना एक ॲप पाठवला आणि त्यावर तो एनीडेस्क ॲप होता आणि त्यावरती त्यांना पूर्ण इन्फॉर्मेशन भरायला लावलेली आहे आणि त्यानंतर त्यांचे चौदा लाख अठ्ठ्याण्णव हजार रुपये फसवणूक होऊन काढण्यात आलेले आहे. तर साधारणतः हे सिनियर सिटीजन लोकांना टार्गेट करून केले जाते. कुठल्याही प्रकारचे असले ॲप डाउनलोड करू नका आणि इलेक्ट्रिक बिल वगैरे किंवा अन्य कोणत्याही गोष्टीची खात्री करा, संबंधित कार्यालयाला जाऊन खात्री करा, नंतरच आपली माहिती द्या आणि कुठेही आपल्या ओ टी पी किंवा या पद्धतीने शेअर करू नका.
साइबर पुलिस ने nagpur शहर के लोगों से अपील की है कि महावितरण उपरोक्त अनुसार संदेश नहीं भेजता है कि बिजली बिल बकाया है और बिजली लाइन काटी जाएगी। अगर आपको भी ऐसा कोई मैसेज मिले तो नजदीकी पुलिस स्टेशन या एमएसईबी ऑफिस जाकर जानकारी लें। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।